राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, अक्षय तृतीया हर साल वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाई जाती है और इस त्योहार को धन वृद्धि और सुख समृद्धि से जोड़कर देखा जाता है। मान्यता है कि पूरे साल का यह सबसे शुभ मुहूर्त होता है। इस दिन बिना पंचांग देखे, बिना कोई भी शुभ मुहूर्त निकलवाए कोई भी शुभ कार्य किया जा सकता है। माना जाता है इस दिन किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत की जाए तो उसमें सफलता अवश्य मिलती है। वहीं जब अक्षय तृतीया पर कई शुभ संयोग हो तो इसका महत्व और बढ़ जाता है। इस बार भी ऐसा ही कुछ होने जा रहा है। इस बार अक्षय तृतीया बेहद शुभ योग में होने की वजह से अगर इस दिन धन वृद्धि के लिए कुछ उपाय किए जाएं तो हमें अक्षय फल की प्राप्ति होगी। अक्षय तृतीया पर मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के कई उपाय शास्त्रों में बताए गए हैं। आज हम आपको शास्त्रों में बताया गया अक्षय तृतीया पर करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से मां लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होती है। धन की सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं, धन में बरकत होती है, व्यापार अच्छा चलने लगता है और कर्ज से भी जल्द ही छुटकारा मिल जाता है। भगवान विष्णु की कृपा से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। धन की समस्या जीवन की सबसे बड़ी समस्याओं में से एक है। धन की हानि होना, धन बेफिजूल में खर्च हो जाना, घर में धन का टिकना नहीं और व्यापार में वृद्धि ना होना, बरकत ना होना, धन की हानि होते रहना, यह समस्या अधिकतर घरों में रहती है। इन समस्याओं को दूर करने के लिए अक्षय तृतीया का दिन बहुत ही खास माना जाता है। इस दिन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर आप अपने धन संबंधी इन समस्याओं को दूर कर सकते हैं। धन की प्राप्ति के लिए, धन संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए अक्षय तृतीया के दिन सुबह उठकर स्नान आदि करने के पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें। फिर आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और भगवान लक्ष्मी नारायण को कुमकुम और हल्दी से तिलक करें। फिर आप पांच कौड़ियाँ लें। कौड़ियाँ आसानी से पंसारी की दुकान पर मिल जाती हैं या फिर आपके घर पर अगर पहले से माँ लक्ष्मी के पूजन में इस्तेमाल की गई कौड़ियाँ हों तो आप उन कौड़ियों को भी ले सकते हैं।
आपको पांच कौड़ी लेनी है। इन कौड़ियों को आपको माँ लक्ष्मी के सामने एक लाल रंग का कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर रखना है। पांच कौड़ियों के साथ आप पांच साबुत फूल वाले लौंग भी लें और इन लौंग को भी आप कौड़ियों के साथ कपड़े पर रख दें। माँ लक्ष्मी के सामने कौड़ी और लौंग रखने से पहले आप इन्हें गंगा जल से शुद्ध कर लें। गंगा जल ना हो तो शुद्ध जल से आप इन्हें शुद्ध कर लें और फिर इन्हें माँ लक्ष्मी के सामने रखें। फिर आप कौड़ी और लौंग पर भी हल्दी कुमकुम से तिलक करें।
शास्त्रों में बताया गया है कि लौंग और कौड़ी माँ लक्ष्मी को अति प्रिय हैं। लौंग और कौड़ी माँ लक्ष्मी को अर्पित करने से माँ लक्ष्मी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं।
अब आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी का पूजन करें। आंख बंद कर जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी का थोड़ी देर जाप करें। इस तरह पूजन करने के बाद अक्षय तृतीया के अगले दिन स्नान आदि करने के पश्चात आप इन कौड़ी और लौंग को इसी लाल रंग के कपड़े में बांधकर अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। माँ लक्ष्मी की कृपा से घर में बरकत और धन वृद्धि के मार्ग खुलते हैं। पैसा घर में रुकने लगता है। जीवन में यश, कीर्ति और मान सम्मान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आपको यह लौंग और कौड़ी अपने धन रखने के स्थान पर, साफ स्थान पर रखनी है। आप किसी स्टील के डिब्बे में धन रखते हो या आपकी कोई तिजोरी हो या दुकान है, वहाँ पर आपका कैश बॉक्स है, गल्ला है, आप किसी भी धन रखने के स्थान पर इस लौंग और कौड़ी को रख दें। पर ध्यान रखें, अशुद्ध हाथ से इन्हें ना छुएं। इसलिए आप एक अलग डिब्बा बनाकर उसमें इन्हें रखकर इनके साथ थोड़े से रुपए भी रख सकते हैं। या फिर आपके घर में जिस जगह ज्वेलरी रखी हो आप वहां पर भी इन्हें रख सकते हैं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा से धन में वृद्धि होती है और धन संबंधी समस्याएं जल्द ही दूर हो जाती हैं। दोस्तों, अगर आपके पास कौड़ी नहीं है तो आप निराश ना हो। अब हम आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जो सिर्फ आप लौंग से कर सकते हैं। उपाय करने के लिए आप ग्यारह साबुत फूल वाले लौंग लें। ध्यान रखें, कोई भी उपाय या पूजा करते समय लौंग सदैव साबुत फूल वाले लें। टूटे हुए फूल की लौंग से अगर आप कोई पूजा या उपाय करेंगे तो वह पूर्ण नहीं होगा। लौंग लेने के बाद अब आप एक लाल रंग का धागा लें। आप जो सादा सिलाई का धागा होता है वह भी ले सकते हैं या कैसा भी जो भी आपके पास धागा उपलब्ध हो, लेकिन ध्यान रखें लाल रंग का होना चाहिए।
आप इस धागे से आप इन ग्यारह लौंग को बांधकर इसकी एक माला तैयार कर लें, या फिर आप के घर में कलाबा हो जिसे मौली कहा जाता है, आप उसको भी ले सकते हैं। अब आप इस कलाबे से ग्यारह लौंग को बांधते हुए आपको एक माला तैयार करनी है। माला तैयार करने के बाद आप इस माला को गंगा जल से शुद्ध कर लें। गंगा जल ना हो तो शुद्ध जल डालकर आप इसे शुद्ध कर लें। अब आप हर लौंग पर हल्दी और कुमकुम से तिलक करें। फिर आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाइए। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी के सामने शुद्ध घी का दिया जलाएं। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को भी हल्दी कुमकुम से तिलक करें। तिलक करने के बाद आप यह जो माला है इसे माँ लक्ष्मी जी को पहना दें। अगर माँ लक्ष्मी जी की ऐसी प्रतिमा या तस्वीर है जिस पर आप माला नहीं पहना सकते तो आप इस माला को माँ लक्ष्मी जी के चरणों में रख दें। फिर भगवान जी को अपनी श्रद्धानुसार फल मिष्ठान का भोग लगाएं। इसके बाद आप माँ लक्ष्मी के इस मंत्र का यथाशक्ति जाप करें। मंत्र इस प्रकार है: ओम महालक्ष्मी नमः, ओम महालक्ष्मी नमः। दोस्तों, हो सके तो कम से कम 108 बार आप इस मंत्र का जाप अवश्य करें। अगर आपके घर कमल गट्टे की माला है तो कमल गट्टे की माला पर इस मंत्र का जाप करें। इससे माँ लक्ष्मी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। मंत्र का जाप करने के बाद आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम कर धन संबंधी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें। फिर अक्षय तृतीया की रात्रि के समय आप इस माला को माँ लक्ष्मी जी के चरणों से उठाएं और अपने मस्तक पर लगाएं और फिर इस माला को अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। ध्यान रखें, इस माला को भी आपको अशुद्ध हाथ से छूना नहीं है। आप चाहें तो लाल रंग के कपड़े में इस माला को रखकर कुछ रुपए रखकर आप इसे मंदिर में भी रखा रहने दे सकते हैं। दोस्तों, इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी की कृपा से धन में बढ़ोतरी होती है, घर में धन की कोई कमी नहीं रहती और धन की हानि होना बंद हो जाती है। दोस्तों, अगर आपके धन पर किसी की टोक लगी हुई है, किसी की बुरी नज़र लग गई है, पहले पैसा अच्छा था घर में लेकिन अब घर में धन की कमी होने लगी है, व्यापार में गिरावट आने लगी है या आपके घर परिवार पर नकारात्मक ऊर्जा हावी रहती है, तो आप अक्षय तृतीया की रात को लौंग से यह आसान सा उपाय जरूर करें। इस उपाय को करने के लिए आप एक साबुत फूल वाली लौंग लें और थोड़े से काले तिल लें और अपने मंदिर के सामने खड़े हो जाएं और इस लौंग और काले तिल को आप अपने सिर पर से क्लॉकवाइज 21 बार घुमाएं, यानी कि 21 बार अपने सिर पर से इन्हें बारें। लौंग और तिल बारते समय आप मन ही मन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते रहें।
उतारने के बाद अब आप अपने घर से बाहर किसी खुले स्थान पर जाएं या फिर अपनी छत या अपनी बालकनी में जाएं और इन लौंग और तिल को अपने सिर पर से पीछे की तरफ फेंक दें और पीछे मुड़कर ना देखें। अगर आपके घर गंगा जल है तो अपने ऊपर गंगा जल का छिड़काव कर लें। फेंकने के बाद आप मंदिर के सामने आकर भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी के चरणों में मस्तक झुकाकर प्रणाम करें और जीवन में चली आ रही तमाम परेशानियों को दूर करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, इस उपाय को करने से अगर आपके धन पर, व्यापार पर, आपके घर परिवार पर किसी की बुरी नज़र लगी होगी, कोई रोक टोक होगी, वह दूर हो जाएगी। कोई नकारात्मक ऊर्जा होगी तो वह हट जाएगी। इस उपाय को करने के बाद आपको पॉजिटिविटी का एहसास होगा। इस उपाय को करने से जीवन में चली आ रही परेशानियां दूर होती हैं और धन में बरकत होती है, घर में सुख समृद्धि आती है। दोस्तों, अक्षय तृतीया के पावन पर्व पर आप यह आसान से उपाय कर इनसे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.